जब भी क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ता है तो हमारी ऑयल और गैस की जो कंपनीज है वो भी बढ़ती है। अब इसको प्रूव करने के लिए मैं इसी चार्ट पे यहाँ पे आपके सामने oil india का चार्ट लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, अ, जो क्रूड ऑयल है जब भी उसने अपना बॉटम बनाया था 2020 में, सिमिलरली oil india है इसने भी अपना बॉटम 2020 में बनाया है और तब से ये एक अप ट्रेंड में चालू हो गई है। और, अ, रिसेंटली आप देख सकते हैं क्रूड के प्राइस एक स्टेबल हो चुके हैं, बट ये फिर भी एक अप ट्रेंड चालू की है। तो इसका फंडामेंटल रीजन क्या है कि crude oil last three to four years में एक अप ट्रेंड में है और यही फायदा oil india जैसी कंपनीज को पहुँचा है और इसमें ये इम्पैक्ट सबसे ज्यादा दिखा है। अगर हम बात करें बाकी कंपनीज में तो यहाँ पे ongc दूसरा नाम होगा। यहाँ पे मैंने अगर चार्ट लगाया तो आप देख सकते हैं सिमिलर चार्ट फॉलो कर रहा है। जो भी गैस रिलेटेड, अ, ये ongc, oil india, ये सारी company similar sort of pattern follow कर रही है क्योंकि क्रूड से इनका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होता है। यहाँ पे अगर कुछ और नाम है तो gail एक स्टॉक है जिसको भी क्रूड से फायदा होता है। तो आप देख सकते हैं ये सारे कंपैरिजन में, अ, ऑलमोस्ट सेम जैसा जैसा क्रूड परफॉर्म करता है तो ये सारे अप ट्रेंड में रहते हैं। एक और नाम जो नजर में आता है वो है reliance india। तो reliance का भी हम 3-4 साल का चार्ट देख लेते हैं। तो reliance भी आप देख सकते हैं, ज-, अगर आप क्रूड के साथ कंपेयर करें तो reliance भी एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में है। रीजन यही है कि 2020 में क्रूड ने एक बॉटम लगाया है और reliance के लिए भी ये, अ, अच्छा रहता है कि क्रूड प्राइस ऊपर की ओर जाए। ऑल्दो reliance और भी सेक्टर्स में, अ, इन्वॉल्व है, बट क्रूड के अपसाइड जाने से इसको भी फायदा पहुँचता है। तो ये कुछ स्टॉक्स थे जिनको क्रूड के ऊपर जाने से फायदा होता है। अब हम बात करते हैं ऐसे कौन से सेक्टर्स हैं जिनके लिए ये नेगेटिव है। तो पहले मैं ये सारी चीजें हटा देता हूँ। अब मैं वही चार्ट यहाँ लगाऊँगा जिसके लिए ये, अ, नेगेटिव है। तो पहले मैं ये सारी चीजें क्लियर कर देता हूँ। अब हम वापस क्रूड के चार्ट पे, अब हम जैसे एक ऑयल मार्केटिंग कंपनी bpcl का चार्ट लगा लेते हैं। अब यहाँ पे आप देखेंगे, अ, जैसे ही, अ, क्रूड बढ़ रहा था ये स्टॉक कुछ नहीं कर रहा था, और आप जो रिसेंट इसमें अपसाइड आई है वो आप देख सकते हैं ये वाले फेस में आई है। इस वाले फेस में क्या हुआ था, क्रूड प्राइस अचानक से गिरने लगा था और इस यही स्पाइक अ, हमारे ऑयल मार्केटिंग कंपनीज में आया था, तो स्टॉक्स जो bpcl है, hpcl, ioc, इसी टाइम पे इन्होंने ये बड़ा स्पाइक दिया है, क्योंकि इस टाइम पे जो क्रूड है उसमें एक फॉल आया था। बट ओवरऑल जो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है क्रूड ऑयल का अभी भी पॉजिटिव है, विच मीन्स थोड़े करेक्टिव, अ, थोड़ा और फॉल के बाद जब ये पॉजिटिव वापस अपसाइड जाने लगेगा तो ये सारे स्टॉक्स फिर से गिरने लग जाएँगे, क्योंकि, अ, अगर क्रूड फिर से बढ़ता है तो इन स्टॉक्स के लिए वो नेगेटिव है। तो अब बात करते हैं, अ, जैसे हमने ओएमसीज की बात की, अब हम बात करेंगे पेंट कंपनीज के लिए। तो पेंट कंपनीज के लिए भी क्रूड बढ़ा तो नेगेटिव है। अब हम, अ, एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे asian paints का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो हम इसी चार्ट में asian paints को अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अ, ये ऑल्दो क्रूड ने, अ, इंक्रीज दिखाया है, बट asian paint लास्ट 3-4 साल से कुछ नहीं कर रहा और अभी तो ये फॉल भी कर रहा है। रीजन यही है। बट इसमें, अ, जो, अ, जैसे रि-, इमीडिएट रिजल्ट नहीं आता, 2-3 क्वार्टर का डिले रहता है। जैसे अगर क्रूड गिर रहा है तो एशियन, अ, कंप-, अ, मतलब पेंट कंपनीज को 2-3 क्वार्टर के बाद उसका प्रॉफिट हो सकता है, मतलब थोड़ा लैग है इसमें। ए, जैसे हमने बाकी, अ, ऑयल में इमीडिएट, अ, रिस्पॉन्स देखा, बट इनमें क्या होता है, अगर, अ, क्रूड गिरता है तो इनको फायदा होगा, बट वो फायदा इमीडिएटली नहीं होगा और वो फायदा 2-3 क्वार्टर्स के बाद होगा। तो उस हिसाब से अगर हम समझ रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में, अ, अगर क्रूड और ऊपर जाएगा तो ए, मतलब पेंट स्टॉक्स फिर से अंडर परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि अगर क्रूड बढ़ा तो इनके लिए वो नेगेटिव माना जाएगा। तो हमारी जो भी, अ, पेंट स्टॉक्स हैं उनके लिए नेगेटिव है। अब जैसे मैंने और भी एक लिस्ट बनाई है, जैसे हमारा Indigo paints, Asian paints, अ, सेरा सैनिटरी, इनके लिए नेगेटिव होता है अगर क्रूड जाए। बट शॉर्ट टर्म में जैसे अगर कभी, अ, हम देखते हैं कि क्रूड में कुछ अपसाइड आए, जैसे यहाँ पे थोड़ा फॉल आने का कुछ अपसाइड आए, तो इन स्टॉक्स में भी वो उसी तरह का रिफ्लेक्शन आएगा। अब ऐसे ही हम बात कर लेते हैं नेचुरल गैस जैसे स्टॉक्स की। अब इसमें मेन दो स्टॉक्स हमारी नजर में है, जैसे mgl और igl। तो इसमें भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। जैसे, अ, हमने देखा था कि mgl ने अपना बॉटम, अ, लगाया था 2022 में अराउंड मई के अराउंड, अप्रैल के अराउंड। अब म, आप सेम इसने जो नेचुरल गैस है आप उसका मई का प्राइस देखेंगे तो इसने अपना टॉप लगाया था सेम, अ, जो मतलब इसने टॉप लगाया, अपना टॉप बनाया था, और mgl ने अपना बॉटम बनाया। तो इसी तरह आप फंडामेंटल रीजन क्या जा-, अगर आप जानना चाहते हैं कि कोई स्टॉक जो कमोडिटी, कमोडिटी बेस्ड स्टॉक होते हैं जैसे mgl और igl सप्लायर है गैस के, तो ये स्टॉक्स नेचुरल गैस की प्राइस पे डिपेंडेंट है। अगर ये प्राइस नीचे आएगी तो ये वाले स्टॉक्स बढ़ने के फंडामेंटल रीजंस बढ़ जाते हैं। अब वैसे ही आपके क्रूड ऑयल बेस्ड जो स्टॉक्स है उनके बढ़ने का कारण बनती है या कुछ स्टॉक्स के गिरने का कारण बनती है। ये इम्पैक्ट थोड़ा डिले हो सकता है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो इसी तरह हमें कमोडिटी के हिसाब से स्टॉक्स का फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हैं। अब जैसे कुछ और सेक्टर्स है जैसे मेटल्स होते हैं, उसमें भी ये आप कर सकते हैं। कुछ स्टॉक्स हिंद कॉपर जैसे वो कॉपर प्राइसेस पे इम्पैक्टेड था, वो कॉपर प्राइसेस बढ़ी तो वो बढ़े। तो इसी तरह से आप जैसे एल्यूमिनियम, स्टील, इस तरह के जो स्टॉक्स होते हैं इनके कमोडिटी के प्राइस के अप डाउन से आप स्टॉक में आने वाले इफेक्ट को कैच कर सकते हैं और इसी तरह आप एक फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई डाउट हो तो कमेंट डाल सकते हैं। Thank you and have a nice day.